डाइसन स्पेयर इसके बारे में आप लोगों को शायद पता होगा और कही लोगों को शायद नहीं पता लेकिन इस वीडियो में मैं आज डाइसन स्पेयर क्या है ये बताऊंगा और इसके साथ ऐसे एक मेका स्ट्रक्चर को हम कैसे बना सकते हैं उसके उपर भी हम बात करेंग क्योंकि मैं हर दो दिन मैं ऐसे इंट्रेस्टिंग वीडियो लाता रहता हूँ तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो अब डाइसन स्फेयर होता क्या है इससे पहले हम जान लेते हैं कि इस स्ट्रक्चर का आइडिया कहा से आया ओलिव स्टेपलेडोन जिन्होंने एक नौवल लिखा था जिसका नाम है स्टार मेकर जहां पर उन्होंने सॉलर एनरजी के उपर बात किया था कि हम कैसे उसके एनरजी को ज्यादा से ज्यादा इस्तमाल कर सकते हैं फिर Freeman Dyson जिनोंने Dyson Sphere का idea हमारे सामने रखा 1960 को Dyson Sphere basically एक hypothetical mecha structure है जो हमारे sun से सारे energy को store करेगा और फिर हमारे लिए वो usable बनाएगा अब आप सोच रहे होंगे हम तो solar panels के मतद से सुरज के energy का इस्तमाल करते हैं लेकिन मैं आपको बता देता हूँ हम 0.01% energy भी यूज नहीं करते सुरज का और अगर हमने 1% energy को भी यूज करना सीख लिया तो हम interstellar space में भी रह सकते हैं तो चलिए आप जानते हैं तीन ऐसे structure के बारे में पहला है Dyson ring या फिर Dyson rings हमारे सुरज के चारों तरफ एक ring का structure बनाया जाएगा इससे हम सुरज के कुछ percentage energy को इस्तमाल करना सीख जाएंगे और अगर हमने एक ring को यूज करना सीख लिया तो हम बाद में कही rings बना सकते हैं जिससे हम कही ज्यादा energy यूज करना सीख जाएंगे और इसे बनाने में काफी कम time और काफी कम budget में हम बना सकते हैं अब आता है Dyson bubbles इसमें कही सारे satellites या फिर कही सारे solar panels को हम सुरज के चारों तरफ cover करके रखेंगे मतलब वो फैलया हुआ रहेगा चारों तरफ से और यह structure बनाना काफी मुश्किल होगा लेकिन इससे काफी ज्यादा energy हम store कर पाएंगे और अब आता है Dyson shale ये mega structure सुरज के 100% energy को store कर पाएगा लेकिन इस case में asteroids से काफी ज्यादा नुक्सान होगा यहा तक कि पूरा structure तभा भी हो सकता है तो अब question है कि हम ऐसे structures बना कैसे सकते हैं इसके लिए हमें पहले type 1 civilization बनना होगा क्योंकि हम जब type 1 civilization बन जाएंगे तब हम हमारे अर्थ के सारे energy को इस्तमाल करना सीख जाएंगे और फिर हम इसी process को दूसरे planets पे इस्तमाल करेंगे और उन planets से हम हमारा required resources ले पाएंगे लेकिन अगर हम सूरज के करीब वाले planet से resources ले तो exporting का काफी पैसा बच जाएगा अब हमें resources भी मिल गया तो अब हम उन resources से solar panels या फिर satellites बना सकते हैं लेकिन हमें वहाँ से resources लेने के लिए mining करना परेगा तो अब हम mining कैसे करेंगे हम इनसानों को वहाँ दूसरे planet पे भेज कर mining नहीं करवा सकते क्योंकि इसमें काफी ज्यादा time लगेगा और इनसानों को space में भेजना काफी ज्यादा रिक्सी है और काफी ज्यादा खर्चिला भी हमें यहाँ पे robots का इस्तमाल करना परेगा जिसे हम कम टाइम में और कम बजट में यह काम कंपलिट कर सकते हैं लेकिन कुछ इनसान इंटरस्टेलर स्पेस में रहकर उन्हें कंट्रोल करेंगे अब हमें resources भी मिल गया तो अब हम उन resources से solar panels या फिर satellites बना सकते हैं फिर हमने solar panels या फिर satellites भी बना लिया अब बारी है launching का लेकिन अगर हम spacecraft से launch करें तो इसमें काफी ज्यादा पैसा खर्च होगा उसके लिए हमें missile launcher के तरह कहीं launchers बनाना होगा जिससे कि हम काफी कम टाइम में और कम बजट में ज्यादा satellites या फिर solar panels छोड़ सकते हैं अब मान लो हमने एक satellite छोड़ा और उसने अपना काम करना शुरू कर दिया वो energy को store करेगा और transfer करेगा हम तक और हम उस energy को इस्तमाल करके बाकी के satellites भी बना सकते हैं और इस process से हम काफी जल्दी पूरा structure बना सकते हैं और अब finally ये पूरा structure तयार हो चुका है यानि हमने Dyson Sphere बना ले अब हमारा जो technology होगा वो हमारे imagination से भी बाहर है हमारे पस अब ऐसा energy मोजूद है कि हम universe में किसी भी कोने में कम time में जा सकते हैं और कही scientists का ये कहना है कि इस universe में ऐसे भी alliance मोजूद है जो हमसे भी ज्यादा advance होंगे तो अगर हम Dyson Sphere बना ले और हमारे पस उतना energy हो जाए कि हम इस universe में कही पे भी कम time में जा सके तो हम उनके बारे में भी जान सकते हैं हम उन alien civilization को ढूंड सकते हैं और हम ये भी जान सकते हैं कि वो हमसे कितना ज्यादा advance है तो जैसे कि मैंने अपने पहले वीडियो में कहा था कि type 1 civilization बनने में हमें अभी भी 100 साल बाकी है फिर हमें Dyson Sphere के उपर research करना पड़ेगा अगर आपको type 1 civilization से लेकर type 5 civilization तक जानना है तो end screen में आपको वीडियो मिल जाएगा आप वहाँ पे जाके वीडियो पुड़ा देख सकते हो और ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना और अगर आपको कोई और नया टोपिक जानना हो तो आप कमेंट में बता सकते हो मैं उसके उपर भी वीडियो बना दूँगा और अगर आप मेरे सब कनेक्टर रहना चाहते हो तो facebook और instagram का link मेरे description में दे दिया है आप वाबे जाके भी मुझे follow कर सकते हो तो चलिए दोस्तो मिलते हैं अगले वीडियो